दोस्तों आज हम सब लोग गुर्गोविन सिंग जी के साहिबजादों और माता गुजरी देवी जी की सुप्रीम शहादत माता कुजरी कौर जी की सुप्रीम शहादत को नमन करने के लिए इकठे हुए हैं हम पूरे दिल से उनकी शहादत को नमन करते हैं और मैं समझता हूँ की शायद मानव जाती के पूरे इतिहास में केवल भारत भारत नहीं पूरी दुनिया के इतिहास में इस किसम की शहादत की दूसरी मिसाल देखने को नहीं मिलती है आज हमारे देश के किसान दिल्ली के बॉर्डर पे यहां पे आए हुए है देश का किसान आज बहुत दुखी है देश के किसान पे मुसीबत आई हुई है इस टाइम हम लोगों को भी कितनी सर्दी लग रही है एक जैकेट पैन रखी है एक स्वेटर पैन रखा है अंदर इनर पैन रखा है मफलर पैन रखा है आप सोचो रात को जब इतनी ठंड हो जाती है खुले आसमान के नीचे सडक के उपर हमारे किसान भाई, माताएं, बच्चे पिछले 32 दिनों से सोने को मजबूर है आखिर क्यों? सोच सोच के भी दिल काप उठता है चालिस से जादा लोगों की शहादत हो चुकी है यहां पे आज इस मंच के जरिये इतने पवित्र स्थान पे इतने पवित्र मौके पे मैं हाथ जोड के केंदर सरकार से अपील करता हूँ यह अपने ही लोग हैं हमारे ही लोग हैं हमारे भाई हैं हमारी बहने हैं हमारे बुजुर्ग हैं यह अपने ही देश के लोग हैं इनकी बाते सुनके इनकी मांगें पूरी करके वो तीनों कानून वापस ले लो और इन लोगों के संघर्ष को यही खतम करो अब और कितनी शहादत लेना चाहते हुआ पता नहीं किस किस तरह की बाते की जा रही हैं तरह तरह से यह सभी सरकारों का एक तरह से हथियार होता है मेरे को याद है जब अन्ना अंदोलन में हम लोग बैठा करते थे हमें भी बदनाम किया जाता था आज किसानों को कहा जा रहा है आतंकवादी है किसानों को कहा जा रहा है राश्टर द्रोई है अरे किसान आतंकवादी हो गए और किसान राश्टर द्रोई हो गए तुम्हारा पेट कौन भरेगा तुमको रोटी कौन देगा उसके बाद सतर साल से किसानों को अपने देश के किसानों को सब ने धोखा दिया सारे नेताओं ने धोखा दिया सारी पार्टियों ने धोखा दिया किसानों ने केवल और केवल धोखा देखा अभी तक सारी पार्टियां कहती थी तुम्हारे लोन माफ करेंगे किसी ने लोन माफ नहीं करें सारी पार्टियां चुनाव के पहले कहती थी तुम्हारे बच्चे को नौकरी देंगे किसी नौकरी नहीं दी अब ये तीनों कानून लेके आएं इन तीनों कानूनों के जरिये भी इनकी खेती भी छीनना चाते हैं किसान के बास खेती के अलावा तो कुछ होता नहीं है उनकी खेती भी छीनना चाते हैं उनकी खेती भी उठाके बड़े बड़े दो चार इनके पूंजी पती दोस्त हैं उनको देना चाते हैं अगर खेती भ कहां जाएगा और तो तुमने इनके लिए कुछ करा नहीं, खेती करता है बिचारा किसान, खेती भी चली गई तो किसान कहां जाएगा फिर, तो जितने किसान आप सोच के देखो इतनी ठंड में, अपने घर के बुजुर्गों को और बच्चों को लेके जितने किसान बैठे ह वो अपने सर्वाइवल के लिए बैठे हैं क्योंकि अब आर पार की लडाई बन गई है जब खेती भी चली जाएगी और खेती पे बड़े-बड़े कंपनियों का अधिकार हो जाएगा तो किसान के पास कुछ भी नहीं बचेगा तो अपनी खेती को बचाने के लिए बैठे ह अभी केंद्र सरकार ने इन्होंने अपने सारे बड़े-बड़े नेताओं को उतार दिया मैदान में इन्होंने सारे मंत्री उतार दिये सारे इनके मुख्य मंत्री उतार दिये इन्होंने मैदान में आके भाशन दे रहे हैं इस कानून से किसानों का फाइदा है मैंने इनके सारे भाशन सुने अभी तक मेरे को एक भी नेता इनका नहीं मिला जो इस कानून का एक भी किसानों को क्या फाइदा होगा ये बता सके आप भी सुन लेना Google पे जाके, यूट्यूब पे जाके, जितने ये बड़े-बड़े नेता आते हैं, सारे क्या कहते हैं, कहते हैं, हम बताएंगे, क्या फाइदा होगा, बताओ जी, कहते हैं, इससे आपकी जमीन नहीं जाएगी, तो ये कोई फाइदा हुआ, जमीन तो है ही पिर कानून क्यों लायो कानून फ़ाड़के बैंक दो आज भी नहीं गई कानून फ़ाड़के बैंक तो इनको कोई फाइदा नहीं बता रहे वो कह रहे हैं कोई नुकसान नहीं होगा किसानों का कोई नुकसान नहीं होगा तो फाइदा किसका होगा फाइदा उनका होगा यह साफ जायर है कि किसानों का कोई फाइदा नहीं है फिर एक फाइदा बताते हैं यह क्या फाइदा कहते हैं अब किसान मंडी के बाहर पूरे देश में कहीं भी अपनी फसल बेच सकता है बताऊ जी, कहां बेचें। मैंने पूछा इन से, मैंने का भी हार में मंडी नहीं है, आठसो रुपए कुइंटल भीकरा है वहाँ पे फसल तो आप यही बता दो साड़े ऑठारा सोएं मेसपी है, साड़े अठारा सोसे ज्यादा दाम पूरे देश में कहां भीकरा है जहां हम भी नहीं बता पा रहे हैं लोग किसानों को फाइदा केवल और केवल पूंजी पतियों को है केवल तो आज पूरा देश दो भागों में बटा हुआ है एक वो लोग हैं कुछ लोग हैं जो उन पूंजी पतियों को फाइदा पहुचाना चाहते हैं करोडों किसानों का नुकसान करके एक वो लोग हैं जो किसानों के साथ खड़े हैं और चार पांच पूंजी पतियों को नुकसान हो जाए तो क्या फर्क पड़ता है अगर करोडों किसानों का फाइदा हो रहा है तो उसके भी इसका पता है वो आ जाए और हमारे किसानों के नेता आ जाएं और पब्लिक में डिबेट कर लें दोनों को किसको जादा जानकारी है कहते हैं किसानों को जानकारी नहीं है किसान बता देंगे मैंने किसान जत्थे बंदियों के जितने नेता हैं मैंने इनके भी सारे वीडियो सुने हैं इतने शांदार तरीके से आपको सम्विधान समझा देते हैं इनको सारा सम्विधान पता है इनको सारा कानून पता है मुझे पूरा यकीन है जितना इनको पता है उतना तो इनके मंत्रियों को भी नहीं पता हो तो मैं आज चैलेंज करता हूँ एक बारी दूद का दूद पानी का पानी भी हो जाएगा कि इनके जितने जो भी इनके सब सबसे बड़े मंतरी हैं जिसको सबसे ज़्यादा इसकी जानकारी है वो आ जाएं और हमारे किसान नेता आ जाएं और पूरे देश के सामने आमने सामने डिबेट हो जाएं पूरे देश को पता चल जागा ये कानून कितने खतरनाक हैं और ये कानून कितने गंदे हैं तो मैं आज उमीद करता हूँ इस पवित्र स्थान से की केंदर सरकार और किसानों की शहादत ना करवाए चालिस से जादा किसान शहीद हो चुके हैं और अब इनकी आरपार की लड़ाई है जल्दी से जल्दी केंदर सरकार इन तीनों कानूनों को वापस ले मेस पी की गारंटी दे उसके लिए कानून लेके आए और अब किसानों का संगर्ष खतम करवाए बहुत बहुत शुक्रिया निस्नल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निस्नल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निस्नल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख